हेलो गाइज, Aapka hamare YouTube channel Technical Sweta में स्वागत है। Guys aaj ke is video में हम आपको गूगल पे का transaction history delete करना सिखाएंगे। Guys agar aap bhi गूगल पे का transaction history delete करना चाहते हैं तो आज का ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि आज के इस video में हम आपको गूगल पे का transaction history delete करना सिखाएंगे। और आज का ये video है ही कि google pay transaction history kaise delete karen। तो Guys video शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे इस channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस video के नीचे लाल रंग का एक सब्सक्राइब बटन है, उसे टच करके channel को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को टच करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, इससे आपको हमारे हर नई video की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेगी। तो चलिए अब video शुरू करते हैं। तो गूगल पे का transaction history delete करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में जो गूगल पे का एप्लीकेशन है उसे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर हम गूगल पे का एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर है शो transaction history. तो जैसे ही आप शो transaction history में क्लिक करते हैं तो आप अभी तक जितना भी मतलब ट्रांजैक्शन किए हैं उसका पूरा हिस्ट्री यहाँ पर आ जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको हिस्ट्री रिमूव करने के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है। जैसे यहाँ पर जैसे ही आप थ्री डॉट में क्लिक करते हैं तो यहाँ पर गेट हेल्प का ऑप्शन आ रहा है और दूसरा है सेंड फीडबैक। यहाँ तो transaction history delete करने का ऑप्शन नहीं है। फिर अगर हम इसे लॉन्ग प्रेस करते हैं फिर भी हिस्ट्री डिलीट करने का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन आ जा रहा है। तो यहाँ पर भी अगर हम थ्री डॉट में क्लिक करते हैं तो यहाँ भी हिस्ट्री डिलीट करने का कोई ऑप्शन नहीं है। तो गूगल पे का transaction history delete करने के लिए हमें क्या करना होगा, नहीं इससे हमें एक बार बैक कर देना है। तो यहाँ पर जो मेरा सबसे ऊपर है एक सेल्फ ट्रांसफ़र किए हैं एक सौ सात रुपये का, तो ये हम आपको डिलीट करके दिखाएंगे। तो गूगल पे का transaction history delete करने के लिए इससे आपको एक बार बैक करना है। बैक करने के बाद आपको थोड़ा ऊपर आना है। ऊपर आने के बाद आपको जो राइट साइड में सबसे ऊपर आपका प्रोफाइल का लोगो दिखाई पड़ रहा है, इस पे आपको टैप करना है। टैप करने के बाद नीचे जो सेटिंग्स का बटन है उस पे आपको क्लिक करना है। तो सेटिंग्स के बटन में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर जो सबसे ऊपर है पर्सनल इन्फो, तो आपको पर्सनल इन्फो में क्लिक कर देना है। पर्सनल इन्फो में क्लिक करने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शन आएगा। पहला है मोबाइल नंबर, दूसरा है ईमेल और तीसरा है लैंग्वेज का। तो यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपके गूगल पे के अकाउंट में कौन सा ईमेल आईडी दिया हुआ है। इससे देखने के बाद आपको इसे एक बार बैक कर देना है।
तो बैक करने के बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन रहेगा। तो यहाँ पर जो तीसरा नंबर में है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, तो यहाँ पर आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में क्लिक कर देना है। प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर जो सबसे ऊपर है डाटा एंड पर्सनलाइजेशन, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम डाटा एंड पर्सनलाइजेशन में क्लिक कर लेते हैं। डाटा एंड पर्सनलाइजेशन में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर जो है गूगल अकाउंट, तो आपको इस गूगल अकाउंट में क्लिक कर देना है। गूगल अकाउंट में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका साइन इन करने का आएगा। तो यहाँ पर आपको वह वाला ईमेल आईडी साइन इन कर लेना है जो आपके गूगल पे के अकाउंट में दिया हुआ है। तो यहाँ पर हो सकता है कि इस लिस्ट में आपका ईमेल आईडी जो गूगल पे के अकाउंट में दिया हुआ है वह आ भी जाए, लेकिन अगर इस लिस्ट में आपका गूगल पे के अकाउंट में जो ईमेल आईडी दिया हुआ है वह नहीं है तो यहाँ पर आपको यूज अनदर अकाउंट में क्लिक करना है। यूज अनदर अकाउंट में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको वह वाला ईमेल आईडी फिल कर लेना है जो आपके गूगल अकाउंट में दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम अपना ईमेल आईडी जो है उसे फिल कर लेते हैं। फिल करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट के बटन में क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना जो पासवर्ड है, ईमेल का जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है। तो यहाँ पर हम अपना ईमेल का पासवर्ड इंटर कर लेते हैं। ईमेल का पासवर्ड इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट के बटन में क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम नेक्स्ट के बटन में क्लिक कर रहे हैं। नेक्स्ट के बटन में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको इसे थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही आपने जितना भी ट्रांजैक्शन किए हैं वह आपके सामने यहाँ पर पूरा हिस्ट्री आ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो सेल्फ ट्रांसफ़र किया था एक सौ सात रुपये का, वह भी यहाँ पर है। तो आप जो भी transaction history delete करना चाहते हैं तो उस transaction history के साइड में एक क्रॉस का निशान है, उस क्रॉस के निशान में टैप करके आप उससे डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो हम सेल्फ ट्रांसफ़र किए हैं एक सौ सात रुपये का, उससे हम यहाँ पर डिलीट कर लेते हैं। डिलीट करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको गॉट it कर देना है।
तो यहाँ पर आप जितना भी transaction history है उससे आप एक एक करके भी डिलीट कर सकते हैं, या फिर आप इसे थोड़ा ऊपर जाना है और यहाँ पर जो डिलीट का बटन है इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने चार ऑप्शन आ रहा है। पहला है लास्ट आवर, दूसरा है लास्ट डे और तीसरा है ऑल टाइम और चौथा है कस्टम रेंज। यानी लास्ट आवर में जब आप क्लिक करेंगे तो आपको जो लास्ट आवर में जो आप ट्रांजैक्शन किए हैं वो आपका डिलीट होगा। लास्ट डे अगर आप क्लिक करेंगे तो लास्ट डे में आप जो ट्रांजैक्शन किए हैं वो आपका डिलीट होगा। ऑल टाइम अगर आप करेंगे तो पूरे टाइम में आप गूगल पे के अकाउंट से जितना भी ट्रांजैक्शन किए हैं पूरा डिलीट हो जाएगा। और यहाँ पर है कस्टम रेंज, तो कस्टम रेंज में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका डेट सिलेक्ट करने का आएगा। यहाँ पर आप आफ्टर है और बिफोर है, तो यहाँ पर आप डेट सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। तो आप जिस भी डेट का transaction history delete करना चाहते हैं तो उस डेट का transaction history delete हो जाएगा। तो यहाँ पर हम बैक कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो एक सौ सात रुपया का जो हमने सेल्फ ट्रांसफ़र किया था वह transaction history हम डिलीट कर लिए हैं। अब हम आपको दिखाते हैं कि जो एक सौ सात रुपये का transaction history था वह हमारा गूगल पे के एप्लीकेशन से डिलीट हुआ है कि नहीं। तो वह देखने के लिए आपको इससे बैक करना है। तो यहाँ पर हम इसे बैक कर लिए। अब हम इसे थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर है शो transaction history, तो यहाँ पर हम शो transaction history में क्लिक करते हैं। तो देखिए शो transaction history में जब हम इसे क्लिक किए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो सेल्फ ट्रांसफ़र एक सौ सात रुपये का था वह यहाँ पर डिलीट नहीं हुआ है। तो इसे डिलीट करने के लिए क्या करना पड़ेगा ना, इसे आपको एक बार बैक करना पड़ेगा। और बैक करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर जो राइट साइड में प्रोफाइल का लोगो है उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स के बटन में क्लिक करना है। सेटिंग्स के बटन में क्लिक करने के बाद नीचे आपका है साइन आउट, तो इसे आपको साइन आउट कर लेना है। साइन आउट करने के बाद जब इसे आप फिर लॉगिन कीजिएगा तो आपका जो transaction history है वह डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम आपको साइन आउट करके उसके बाद दोबारा लॉगिन करके दिखा देते हैं कि मेरा transaction history जो था वह डिलीट हुआ है कि नहीं। तो इससे हम साइन आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर दो ऑप्शन आ रहा है, पहला है कैंसिल और दूसरा है साइन आउट। तो यहाँ पर साइन आउट कर लेना है। तो यहाँ पर मेरा गूगल पे का एप्लीकेशन जो है वो साइन आउट हो चुका है। अब हम इसे दोबारा ओपन करके देखते हैं।
तो जब आप गूगल पे का एप्लीकेशन साइन आउट करने के बाद आप दोबारा गूगल पे का एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है, यहाँ पर आपको वही वाला मोबाइल नंबर इंटर करना है जो आपका गूगल पे के एप्लीकेशन में दिया हुआ था। तो यहाँ पर हम अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लेते हैं। तो मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट के बटन में क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के बटन में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर कुछ टर्म एंड कंडीशन दिया हुआ है, तो ये टर्म एंड कंडीशंस आप पढ़ भी सकते हैं या इससे आप डायरेक्ट एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू कर दे रहे हैं। एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करते ही आपके, आपने जो मोबाइल नंबर इंटर किया था उस मोबाइल नंबर में एक ओटीपी सेंड कर दिया जाता है। तो यहाँ पर आपको वो ओटीपी कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर लेना है। तो जो आपका ओटीपी है वो आपके मोबाइल के मैसेज में सेंड कर दिया जाता है। तो यहाँ पर हम अपने मैसेज से गूगल पे का ओटीपी कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद हम दोबारा इसे गूगल पे के एप्लीकेशन में पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करते ही ये जो ओटीपी है मेरा वेरीफाई करने लगता है और जो मेरा गूगल पे के एप्लीकेशन में इस तरह का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा बैंक अकाउंट जो है वह एक्टिव करने का ऑप्शन आ गया। तो मेरे गूगल पे के एप्लीकेशन में दो बैंक अकाउंट ऐड था, इस, तो इसलिए यहाँ पर दो बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पर हम फ़िलहाल के लिए एक बैंक अकाउंट ऐड करते हैं। तो यहाँ पर आपको जो भी बैंक अकाउंट ऐड करना है वह पहले आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन है, पहला है do this letter और दूसरा है एक्टिवेट माय अकाउंट. तो यहाँ पर आपको एक्टिवेट माय अकाउंट में क्लिक कर देना है। एक्टिवेट माय अकाउंट में क्लिक करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन आ गया। यहाँ पर मेरे फ़ोन में दो सिम है, पहला है सिम वन और दूसरा है सिम टू। तो यहाँ पर जो मेरा गूगल पे का एप्लीकेशन है वह सिम वन के साथ लिंक है, इस, इसलिए यहाँ पर हम सिम वन सिलेक्ट कर लेते हैं। सिम वन सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना जो सिम है उसे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर है इसे ये जो गूगल पे का एप्लीकेशन है वह वेरीफाई कर रहा है। तो जो मेरा बैंक अकाउंट था वह एक्टिवेट हो गया है। अब मेरे सामने इस तरह का इंटरफेस आ गया। तो यहाँ पर पहला है यूज योर स्क्रीन लॉक और दूसरा है use your four digit Google pin. तो यहाँ पर आप गूगल पे का जो एप्लीकेशन है उसे लॉक करने के लिए आपका जो स्क्रीन लॉक है उसे भी यूज कर सकते हैं या फिर आप अपना फोर डिजिट का गूगल पिन भी बना सकते हैं जो आपका गूगल पे का लॉक होगा।
तो यहाँ पर हम करते हैं use your four digit Google pin. उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू कर रहे हैं। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर हम अपना पासवर्ड डाल रहे हैं। पासवर्ड डालने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको देख लेना है कि आपका transaction history delete हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर हम थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करके देख लेते हैं कि मेरा transaction history delete हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर है शो transaction history, तो यहाँ पर हम शो transaction history में क्लिक करते हैं। तो देखिए जो हमने सेल्फ ट्रांसफ़र किए थे एक सौ सात रुपये का, वह मेरा डिलीट हो गया है। तो इस तरह से आप अपने गूगल पे के अकाउंट से अपना जो transaction history है उसे डिलीट कर सकते हैं। तो गाइज आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोज पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।